रिसेंटली मोटो ने एक जबरदस्थ फॉन G54 5G लांच किया है और इस फॉन को यूज करते हैं मुझे एक वीक हो चुका है तो इस फॉन के साथ मेरा एक्सपिरियंस कैसा रहा वो आज आपको बताऊंगा वैसे इसकी स्टार्टिंग प्राइस 16,000 रखी गई है बट कार्ड के बाद ये 14,500 में मिल जाता है अब सबसे पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं बॉक्स को ओपन करते हैं तो बैक कवर फोन पे लगावा मिलता है साथ में 33 वाट का फास्ट चार्जर और USB केबल मिलती है इसमें स्क्रीन कार्ड लगावा नहीं आता है तो सबसे पहले आप ट के निसान दिखा ही नहीं देते हैं और सिक्योरिटी के लिए साइड में फिंगर्पिंट सेंसर मिलता है जिसकी स्पीड फास्ट है साउंड क्वालिटी भी आपको पसंद आएगी बिकॉज इसमें डूली स्पिकर मिलते हैं साथ में डॉल्बी एट्मोस का सपोर्ट भी है बाकि इसमें निचे की तरफ हैटफोन जैका पोर्ट है तो आप वाइड एरफोन यूज़ कर पाऊगे और ये फोन IP52 सेटिफाइड है तो वाटर स्प्लै से से सेफटी भी रहेगी फोन में हाइब्रीड सिम स्लोट मिलता है तो आप चाहे दो सिम या फिर एक सिम और एक मे मतलब आप 5G नेटवर्क पे इंटरनेट चलाने के साथ साथ कॉल भी कर पाऊगे वरना जनरली इस बजट में वोल्टी कॉलिंग ही मिलती है बाकि इसमें गूगल डाइलर है तो आप कॉल रिकॉर्डिंग तो कर सकते हो बट आगे वाले को अनूस्मेंट जाएगा कि कॉल हो रही है डिस्प्ले की बात करूं तो इसमें 6.5 इंच की फूल HD प्लस IPS LCD डिस्प्ले मिलती है यहां पर अच्छी क्वालिटी का पैनल यूज किया गया है वीडियो में कलर नेचुरल दिखते हैं और डिस्प्ले का टच रस्पॉंस भी अच्छा है यूट्यूब में आप सकते हो आपका काम नहीं अटकेगा सॉफ्ट्वेयर पर आते हैं तो फॉन में लेटेस्ट एंडरुट 13 मिलता है और सॉफ्ट्वेयर यूज करने में बटरी स्मूध है आपको ऐसा फील होगा जैसे आप स्ट्रॉक एंडरुट वाला फॉन चला रहे हो एक और चीज मुझे अच्छी लगी इसमें फाल्तू की ब्लोट वैर एप नहीं मिलती है और नहीं अनेसेसरी एड्स होते हैं और मोटो ने हमिसा की तरह गैसर वाले तगड़े फीचर इसमें दिये हैं जैसे फोन को सेख करते हैं तो फ्लेश लाइट ओन हो जाती है ट्विस्ट करते हैं तो फ् फूचर में इसमें एंडोइड 14 तक अपडेट मिलेगा और तीन साल तक सिक्यूरिटी अपडेट मिलेंगे और ओर ओल इस फॉन में यूजर फ्रेंडली और क्लीन सॉफ्ट एर एक्स्पिरियंस मिलता है इसकी पर्फॉमेंस भी आपको पसंद आएगी इसमें इंडिया का डियमेंड सिटी सेवन जीरो टू जीरो प्रोसेसर यूजर यूजर किया गया है एंटू तू बेंचमार्क में फॉन का स्कोर 4.8 लेक आता है जो कि इस सेग्मेंट के सबसे अच्छे स्कोर में से एक है और रियल लाइफ पर्फॉमेंस आपको बता हूं तो रेगुलर यू ज्यादा देर गैमिंग करते हैं तो फौन फोड़ा ओम फिल होता है अभी वाली दिक्कत तो नहीं हैं बट जएदा देर गैमिंगी करने पर टेंपरराचर थोड़ा french होता है कैमरा पर आते हैं तो फौन में 50 मेंगा पक्सल का में कैमरा और 8 मेंग यूजिया पिकसल का रल है HDR भी सही काम करता है और नाइट में भी यूज लेने लाइक फोटो आती है वीडियोग्राफी में बैक कैमरा से 1080p 60fps पर वीडियो बना सकते हैं और वीडियो में स्टेबलाइजेशन भी अच्छा है फ्रंट में 16 का फीचर है तो फ्रंट और बैक कैमरा से एक साथ वीडियो बना सकते हैं और इस फॉन का कैमरा बजट को देखते अच्छी दी है यहां पर एक और बात पॉइंट आउट करना चाहूंगा इस फॉन में एट प्लस वन टॉंटीएट के अलावा ट्वैल प्लस टू फिफिटी सिक वाला वेरियंट आता है जिसकी प्राइस 19,000 रखी गई है बट कार्ड डिसकाउंट के बाद 17,500 में मिल जाता है अब आप सोचिए मोटो 12 GB रैम वाला फॉन इस प्राइस में दे रहा है कितनी जबरदस्त वैल्यू फॉर मनी प्रॉपोजिशन है अब फाइनल ओपिनियन की बात करों तो इस बजट में मोटो ने प् इस बजट में फॉन रहे हो तो इसको एक बार चैक जरूर करना बाकि अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना ताकि फ्यूचर में ऐसे वीडियो मिलते रहें चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में टेक केर बाइबाइ